New metro city gujar khan की जो मैनेजमेंट है इस वक्त बहुत ज़्यादा कंसर्न है अपने जो रिहायशी हैं उनके बच्चों के एजुकेशन के लिए। इसलिए साइट पे अगले दो से तीन दिन में आपको एक एमओयू के फॉर्म में बहुत Social Media pictures नजर आएंगी और साइट पे प्रॉपर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने जा रही है हंड्रेड कनाल के एरिया पे दो स्कूल्स की, एक तो रूट्स Millennium School और दूसरा Roots Ivy College। अब ये दोनों जो स्कूल्स हैं पाकिस्तान के सबसे फ्लैगशिप स्कूल्स हैं। इसका आप कंपैरिजन किसी भी इंडिविजुअल से पूछ लें जो पाकिस्तान के एजुकेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर से वाकिफ़ है, वो आपको बता देंगे कि रूट्स वाले जो स्कूल्स हैं ये हमेशा ब्रांडेड प्रोडक्ट में जाते हैं, किसी और रैंडम किसी जगह पर जाके अपने कैंपसेस तैयार नहीं करते। आपको इस्लामाबाद में ये नज़र आ जाएंगे, किसी सी डी ए सेक्टर में नज़र आ जाएंगे, डी एच ए में नज़र आ जाएंगे, गुलबर्ग में नज़र आ गया है। और इसके अलावा जो बाकी ब्रांडेड प्रोडक्ट्स हैं वहाँ पर जाके आप ब्रांडेड प्रोजेक्ट्स के अंदर ये अपने कैंपस तैयार करते हैं। बहरिया फेज़ एट में कैंपस है, सेम वही रूट्स मिलेनियम और Roots Ivy College ये अपना कैंपस तैयार करने जा रहे हैं हंड्रेड कनाल पे, जहाँ पे जितने भी रिहायशी होंगे उनके बच्चों को डोर स्टेप या नियरेस्ट फुट जो आप कह लें कि वॉकिंग डिस्टेंस पे स्कूल और college की फैसिलिटी अवेलेबल होगी। university college में पहले बता चुका हूँ। तो अब इस वक्त तीन मेन प्रोजेक्ट्स हैं जो new metro city gujar khan की साइट पे आने जा रहे हैं। नंबर वन रूट्स का college और रूट्स Millennium School और Roots Ivy College, ये दो चीज़ें हो गई। नंबर टू कि आपको थ्री हंड्रेड बेड का hospital साइट पे जिसका एमओयू करीब होने वाला है, क्योंकि साइट ने लैंड रिजर्व कर दिया तीन सौ का तीन सौ कनाल प्लस की। अब उस लैंड पे थ्री हंड्रेड बेड का जब hospital बनेगा तो वहाँ पे उसकी बिल्डिंग जो होगी वो अपने तौर पे फ्लैगशिप बिल्डिंग होगी। लाहौर से लेकर रावलपिंडी के दरमियान में इस तरह की फ्लैगशिप बिल्डिंग आपको फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स जो हैं वो नज़र नहीं आएंगे। तो मैंने वैसे पहले वीडियोज़ में जिक्र किया हुआ है कि जीटी रोड पर फ्रंट इस वक्त six six point five six kilometre का फ्रंट जीटी रोड के ऊपर है new metro city gujar khan के पास। तो ये दो प्रोजेक्ट्स हो गए मेन जो आएंगे स्कूल और स्कूल, college, hospital और university के लिए। एच ई सी रिकग्नाइज बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स ऐसे हैं जिन्होंने अप्रोच किया है एमओयू साइन करने के लिए। सेवन हंड्रेड कनाल एरिया का रकबा ऐसा है जो मुहीत किया गया है फॉर university कैंपस। तो गुजर खान में इससे पहले कोई university नहीं है आपको। तो university जब मिलेगी साइट पे तो गुजर खान ऑटोमेटिकली मॉडर्न गुजर खान की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, जो new, new metro city की फॉर्म में है। new metro city gujar khan इससे पहले जितने भी प्रोजेक्ट्स आपको नजर आते हैं यहाँ पे जीटी रोड पे, उनमें से सबसे मुनफरिद इसलिए होगा कि एक वाहिद college होगा, वाहिद प्रोजेक्ट ऐसा होगा जिसके पास अपना ब्रांडेड स्कूल, ब्रांडेड college, इसके अलावा अपना hospital और इसके अलावा एक अपनी university होगी जो साइट की प्रीमिसेस के अंदर होगी। तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज जो है new metro city gujar khan को आने वाले दिनों में मिल, मिलने जा रहा है। तीन सौ बेड का hospital फ्लैगशिप hospital होता है, ये कोई छोटा मोटा hospital नहीं होता। इस्लामाबाद में आपको चंद हॉस्पिटल्स नजर आते हैं जो तीन सौ बेड के होते हैं। इस तरह जीटी रोड में आपको कोई प्रोजेक्ट में ऐसा नहीं होगा जहाँ पे आपको तीन सौ बेड का hospital मिले। उसके अलावा मैं पहले पुरानी वीडियोस में जिक्र भी कर चुका हूँ कि ग्लो पार्क जो है, जो new metro city Kharian है, उससे तकरीबन टू टाइम या थ्री टाइम्स बड़ा पार्क होगा, अराउंड टू हंड्रेड कनाल का एरिया होगा जो सेक्टर ए में आएगा। इसके अलावा जो अपना मेन गेट है जिसकी कंस्ट्रक्शन के लिए फोर्टी करोड़ रुपीज़ या फोर हंड्रेड मिलियन रुपीज़ जो है सोसाइटी ने रिजर्व किए हैं उस कंपनी के लिए जिसने बहरिया टाउन कराची का गेट बनाकर दिया था। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि ये किस तरह का प्रोजेक्ट होगा। तो आने वाले दिनों में new metro city gujar khan एक नया गुजर खान बनने जा रहा है। So viewers, this was it from today. अगर आपको new metro city में booking के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।